मैं MD-CVPPL, आप सभी का हिर्दे से स्वागत अभिनंदत करता हूं जैसा सर्वा साहब ने बताया कि चेनाप भैली प्रोजेक्स इस्तवार जिले में एक मुख्य इंप्लोईमेंट का जरिया बना हुआ है हम यहां पे तीन प्रोजेक्ट कॉंस्रक्शन में है और एक हमारा इंवेस्टिकेशन में है हमें यह बताते हुए गर्व होता है कि हमने अंस्किल्ड कैटेगरी में यहां पे जितना से जादा से जादा हो सका है हमने यहां के local लोगों को ही काम पर लगाया हुआ है हमारे major contractors के थुरू हमने semi skilled category में भी 90% से ज़्यादा यहां के local ही लगे हुए हैं skilled category में हमें क्योंकि हमारे भारत सरकार के दौरा हमें भी एक निर्धारित सीमा समय लक्ष दिया जाता है कि इस परियोजना को कुछ समय में पूरा करना है और उस समय के अंतराल में पूरा करने के लिए हमें ये बहुत जरूरी हो जाता है कि हम कुछ skilled category के लोग बाहर से लाएं तो जो काम यहां के लोग नहीं कर पाते हैं या वो थोड़ा सा करने में बाहरवालों से थोड़ा सा पीछे रहते हैं तो हम उन लोगों को ही बाहर से लाके यहां पर कोशिश करते हैं कि हम अपने प्रोजेक्स की प्रगती को थोड़ा बढ़ाएं हमारा जो amune conditions है सर उसके तहर सर जैसे ये project पूरा हो जाता है तो सर एक local area development का 1% बिजली का जो मुल्ले है सर हो यहाँ पे local area development के लिए आएगा सर यह परति वर्स ना भी सर मुझे लगता है कि 20 करोड के आस पास सर यहाँ पे इस local इलाके में आएगा सर और ये project खतम होते ही मु से काफी विकास भी होगा